अकबर बीर्बल की कहानी सबसे बड़ा मनहूस कौन एक बार की बात है बादशा अकबर बिस्तर से ही अपने सेवकों को पानी लाने का आदेश दे रहे थे उसी समय बादशा के कमरे के पास से कूरा साफ करने वाला सेवक गुजर रहा था उसने जब देखा की अकबर को प्यास लगी है लेकिन उनके आसपास कोई सेवक नहीं है तो वो खुद ही बादशा के लिए पानी ले गया उस कूरा उठाने वाले सेवक को पानी लिए अपने कमरे में खड़ा देखकर अकबर चौप गए लेकिन उन्हें प्यास बहुत लगी थी ऐसे में बिना ज्यादा सोचे समझे अकबर ने उसका लाया हुआ गिलास पकड़ा और पानी पी लिया उसी वक्त अकबर के कुछ खास कार्यकरता उनके कमरे में पहुँचे उन्होंने कूरा उठाने वाले सेवक को वहां देखते ही उसे कमरे से तुरंत बाहर जाने के लिए कहा फिर उन्होंने कुछ देर बादशा से बात की और वो भी उनके कमरे से चले गए तभी कुछ देर बाद बादशा अकबर का पेट खराब होने लगा जैसे जैसे दिन धलता गया, उनकी तबीयत और बिगड़ गई, बादशा की ऐसी हालत देखकर बड़े से बढ़ा हकीम बुलवाया गया लेकिन दवाई लेने के बाद भी उनकी तबीयत में कोई सुधार नजर नहीं आ रहा था तभी राजवैद्य ने बादशा को ज्योतिश बुलवाने का सुझाव देते हुए कहा, बादशा लगता है आप पर मन्हूस इंसान का साया पड़ गया है राजवैद्य की बात का मान रखते हैं